हलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल तारा मद्दू की रे सोई दोस्तो आज मैं आप सभी के साथ किसी रेसिपी का वीडियो नहीं बलकि बेकिंग और कुकिंग में इस्तमाल हुने वाले साइटरिक एसेड और क्रीम ओफ टार्टर को लेकरके एक वीडियो शेयर कर रह कि ये तीनों चीजे क्या होती हैं कैसी दिखती हैं क्या काम करती हैं क्या इनके केमिकल फॉर्मुला है और इन्हें हम अपनी कुकिंग और बेकिंग में कैसे यूज कर सकते हैं साथ ही ये भी बताऊंगी कि ये कहां मिलेंगी कितने की मिलेंगी और अगर ये ना भी मिले तो तो इनके क्या सब्स्टिट्यूट्स हैं तो बहुत ही यूसफुल और जानकारी से भरा मेरा ये वीडियो है क्योंकि अक्सर लोग इन तीनों चीजों को लेकर के साइट्रिक एसिट से जिसको नीबू का फूल या फिर नीबू का सत भी कहा जाता है इसे खटे फलो जैसे की नीबू और संत्रा से निकाला जाता है ये एक तरीके का वीक यानिकी कमजोर एसिड है और इसलिए ये बहुत ही अच्छा एंटी ऑक्सिडेंट है इसका रसायनिक यानिकी केमिकल फॉर्मुला C6, H8 और O7 है अब आप सोचेंगे ये जानकारी हमारे किस काम की तो फ्रेंट्स अब मैं आपको बताती हूँ कि ये साइटरक एसिड दिखता कैसा है इसका टेक्स्चर कैसे होता है ये एक तरीके का छोटे-छोटे चीनी के दानों जैसा अदा की जाती है मार्केट से अगर आप कोई खाने का पैकेट खरीते हैं और उसके ओपर E330 लिखा है तो आप समझ जाएगा उसके अंदर साइटरक एसिड है साइटरक एसिड एक तरीके का बहुत ही अच्छा स्टेबलाइजर है ये चीजों की शेल्फ लाइफ को बढ़ा देत हैं काफी दिनों तक उसकी शेल्फ लाइफ हो जाती है और साथी खाने में भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है अगर आप बेकिंग करते हैं तो घर में केक प्रिमिक्स वगरा बना करके स्टोर करते हैं उसमें अगर आप ये साइटरक एसिड डाल लेंगे तो आपके प वह उसकी वापस से क्रिस्टलाइजेशन होने को रोप देगा यानि की चीनी को जमने से बचाता है तो इस तरीके से कुकिंग और बेकिंग में तो हम इसका इसतमाल करते ही हैं और ऐसे ही साइटरक एसिड को हम घर में साफ सफाई के लिए इसतमाल कर सकते हैं अगर आप एक चार चमच पानी में घोल करके अपने बाथरूम के या कीचिन के नलों को साफ करेंगे तो आपके जो स्टील के नल है वो चमकदार हो जाएंगे और ऐसे ही घर की साफ सफाई करते समय अगर आप पोच्छा लगाने वाली बाल्टी के पानी में आधा चमच ये साइटरक एस चलिए अब बात कर लेते हैं टार्टरिक एसिट जिसे हिंदी में टार्टरी भी खाँ जाता है ये भी खाने में काफी खटा होता है बहुत से लोग कन्फ्यूज रहते हैं कि साइटरक एसेट और टार्टरिक एसेट दोनों अलग है या एक चीज़े है तो फ्रेंड्स ये दोनों ही चीज़े खाने में बले ही खटी लगती हैं लेकिन इनके रसायनिक यानिके केमिकल फॉर्मुला दोनों अलग हैं इसे C6, H6 और O6 कहा जाता है यह चो टार्टरी कैसे उट होता है फ्रेंड्स के मार्केट में दो तरीके से मिलता है एक तो एकदम फिटकरी की तरह ड करेंगे तो जब आप उसे चुएंगे तो एक तब बारीक दानेदार यह होता है जैसे हमारे घर में सफेद नमक होता है और इस टार्टरिक एसेड को खटे अंगूर, इमली या फिर केले में से निकाला जाता है जिस भी खाने के पैकेट को आप भार से खरीदे और उसके उ जूट को फाड कर अगर आप पनीर बनाना चाहते हैं तब भी इसका इस्तमाल किया जाता है यह आराम से आपको किसी भी पर्चून या फिर जनल स्टोर पर 80-90 रुपय में 100 ग्राम मिल जाएगा तो यह भी काफी सस्ता मिलता है लेकिन साइट्रिक एसेड और टार्टरिक ए चीज की नहीं बढ़ती है तो यह बहुत बड़ा डिफरेंस है जो काफी कम लोगों को ही पता है तो इसी वज़े से दोस्तों अगर आपको साइट्रिक एसिद का काम टार्टरिक एसिद से लेना है तो आप ले तो सकते हैं लेकिन केवल खटी चीजों को बनाने के लिए काम आता है इसी वज़े से कुकिंग और बेकिंग में हम ज्याद अतर साइट्रिक एसिद को लेना प्रिफर करते हैं बजाए टार्टरिक एसिद के तो चलिए अब बात करते हैं क्रीम ओफ टार्टर की यह एक तरीके का सफेद एक तम बारीक आउडर होता है यह एक वाइन की प्रोसेस से बचा हुआ प्रोड़क्ट है इसका जो रसायनिक यानि की केमिकल फॉर्मुला होता है वो होता है के सी फॉर एच फाइव और ओशिक्स यानि की इसके अंदर पोटेशियम मौजूद होता है और इसलिए इसे पोटेशियम बाई टार्टरेट पी कहा जाता है यह सायटरिक एसट और टार्टरिक एसिट की धर है खाने में बहुत ज़ादा खहता नहीं होता बल्कि हलका खट्टा होता है और इसलिए यह एक बहुत ही बढ़िया स्टेबलाईजर माना गया है सायटरिक एसिट से भी ज़ादा अच्छा इसलिए इसका इस्तमाल क्रीम को विब चाहते हैं कि आपकी क्रीम बिल्कुल इसही बनी रहे हैं जैसी आपने में बनाई है काम करने के दौरान भी भी में धर बना हो तो बस उसके अंदर आप दो इसलिए उसके अंदर cream of tartar का इस्तमाल किया जाता है क्योंकि एक बढ़िया stabilizer है किसी भी चीज को उसी अवस्था में रोक करने के लिए ये एकदम सक्षम है इसलिए हम cream of tartar को baking का king भी मानते हैं तो अगर आप citric acid और tartaric acid से इसका comparison करें baking के अंदर तो cream of tartar number one है तो आपके काफी सारे काम हो जाएंगे अगर आपके पास baking powder नहीं है तब आप एक पार्ट baking soda को ले ले और दो पार्ट ये cream of tartar मिला दे तो आपका आसानी से घर में baking powder भी बन करके तयार हो जाएगा तो friends इस तरीके से cream of tartar cooking में या घर की साफ सफाई में तो इस्तमाल नहीं होता और नहीं ये ज़्यादा खटा होता है लेकिन baking में आप इसका बेजजचक इस्तमाल कर सकते हैं आपको result बहुती बढ़िया मिलेंगे अब बात आती है ये cream of tartar हमें कहां मिलेगा कितने का मिलेगा तो friends जैसे citric acid और tartaric acid आपको general store या परचुन की दुकान पर मिल जाता है cream of tartar आपको छोटी-मोटी दुकानों पर नहीं मिलेगा इसके लिए आपको super market, super store, online या फिर जहां पर cake बनाने का सामान मिलता है वहाँ पर आप इसे purchase कर सकते है 100 gram की कीमत लगबग 300 रुपया होती है तो इस तरीके से friends I am sure इस वीडियो से आज आपके सारे doubts clear हो गयोंगे बहुत से लोगों को इन तीनों powder में confusion रहता है कि क्या ये एक जैसे काम करते हैं, अलग-अलग काम करते हैं और अगर ये नहीं विल रहा तो क्या हम दूसरी चीज यूज कर ले तो आप जान गए हैं बेकिंग में किसका इस्तमाल किया जाता है और कुकिंग में किसका यहां पर एक जरूरी बात और आपके साथ शेयर करना चाहूंगी अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं, मेरे वीडियोज आप देखते रहते हैं तो आपने देखा होगा मैं विप्ट क्रीम को स्टेबलाइज करने के लिए साइटरिक एसिड का इस्तमाल करती हूँ वो इसलिए क्योंकि साइटरिक एसिड जनरली हर किसी को छोटी मोटी शॉप्स पे भी मिल जाता है क्रीम ओफ टार्टर अगर हम इस्तमाल करके दिखाएंगे तो आपके लिए काफी कठिना ही हो जाएगी क्रीम ओफ टार्टर अवलेबल है अपको उससे पह ज्यादा ऑच्छे रेजल्ट मिलेंगे नगे ऊहले किन पंडम्स को अधिन रहा होगा लेकिन फिर खावट आप मुझे कमें econom सेक्शन में बटे करके पूच सकते है आज का वीडियो आपको कैसा लगा कितना useful लगा कितना helpful लगा जरूर बताईएगा पसंद आया हो तो इसे like share कीजिएगा और साथ ही मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आप नए नए मेरे चैनल पर सब्सक्राइबर हैं तो साइड बे दिया गया bell icon दबाईएगा मैं फिर मिलूंगी ऐसी ही जानका